किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़, आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम प्याज की फसल में पीलापन और झुलसा रोग के समाधान के बारे में बात करेंगे। झुलसा रोग एक ऐसा रोग है जिस रोग में प्याज की पत्तियां ऊपर से पीली पड़कर सूखना शुरू होती हैं और धीरे धीरे ज़मीन की तरफ पीली पड़ती रहती हैं और एक समय ऐसा आता है जिसमें पूरा पौधा पीला पड़कर सूख जाता है और जिस अवस्था में यह रोग आता है उस अवस्था में प्याज का कंद जैसा होता है उसी कंडीशन में रह जाता है। मतलब कि अगर प्याज का कंद छोटी अवस्था में होता है और उस समय पर पौधे में झुलसा रोग का अटैक हो जाता है तो कंद छोटा ही रह जाता है। तो वीडियो में आगे झुलसा रोग के बारे में विस्तार से बात करेंगे, मतलब कि झुलसा रोग किन कारणों से फैलता है और झुलसा रोग की रोकथाम कैसे करें, इसके लिए कौन कौन सी दवाओं का बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटे का निशान आए हैं उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे ही नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब सबसे पहले बात करते हैं कि Pyaj me jhulsa rog किन कारणों से आता है। तो यह रोग मुख्य रूप से स्टेमपिलियम वेसिकेरियम नाम की फंगस से फैलता है। अगर प्याज की फसल में किसी रस चूसक कीट का अटैक हो जाता है तो वह रस चूसक कीट जिस जगह से पत्ती का रस चूसते हैं उसी जगह पर फंगस लग जाती है और वहीं से झुलसा रोग स्टार्ट हो जाता है, जो धीरे धीरे पूरे पौधे में फैल जाता है। इसके अलावा अगर सुबह ओस बहुत ज़्यादा गिरती है और दिन में बहुत ज़्यादा धूप रहती है तो ऐसे मौसम में भी झुलसा रोग लग जाता है। अक्टूबर महीने में Pyaj me jhulsa rog ज़्यादातर इसी कारण से लगता है। किसान भाइयों, अगर Pyaj me jhulsa rog का ज़्यादा अटैक हो जाता है तो ये पैदावार को 50% तक कम कर सकता है, इसलिए इसका तुरंत समाधान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो जब आपको झुलसा रोग के शुरुआती लक्षण दिखाई दे तभी आप इसकी रोकथाम करना शुरू कर दें। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह आती है कि इसकी रोकथाम के लिए कौन सी दवा का स्प्रे करें, क्योंकि कुछ किसानों की यह शिकायत होती है कि उन्होंने बहुत सारी दवाओं का स्प्रे कर लिया है लेकिन उनके Pyaj me jhulsa rog खत्म नहीं हुआ है। तो Pyaj me jhulsa rog को कंट्रोल करने के लिए आपको थोड़े हैवी टेक्निकल का प्रयोग करना पड़ेगा। आपको फंगिसाइड के साथ साथ रस चूसक कीटों को कंट्रोल करने के लिए अच्छी कीटनाशक का भी प्रयोग करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप एक बार फंगिसाइड डाल दोगे तो उससे रोग तो कंट्रोल हो जाएगा लेकिन रस चूसक कीट फिर से पत्तियों का रस चूसेंगे जिससे फिर से झुलसा रोग लग जाएगा। इसलिए आप कीटनाशक और फंगिसाइड दोनों का प्रयोग करें।
तो अब मैं आपको कुछ बेस्ट कीटनाशक और फंगिसाइड के टेक्निकल बताने वाला हूँ, तो आप उनमें से किसी भी एक टेक्निकल का प्रयोग कर सकते हैं। अगर कीटनाशक की बात करें तो आप थायोमेथेक्सोन 25 प्रतिशत का प्रयोग कर सकते हैं, फिप्रोनिल 40 प्रतिशत प्लस इमिडाक्लोप्रिड 40 प्रतिशत का प्रयोग कर सकते हैं, थायोमेथेक्सोन प्लस लेमड़ा साइलोथ्रिन का प्रयोग कर सकते हैं, डव एग्रो साइंस की डेलीगेट का प्रयोग कर सकते हैं। अगर फंगिसाइड की बात करें तो आप एजेक्सीस्ट्रोबिन प्लस टेबुकोनाजोल का प्रयोग कर सकते हैं, कॉपर ऑक्सीक्लोराइड प्लस कासुगामाइसिन का प्रयोग कर सकते हैं, एजोक्सीस्ट्रोबिन प्लस डाइफेनोकोनाजोल का प्रयोग कर सकते हैं या एजोक्सीस्ट्रोबिन प्लस क्लोरोथालोनिल का प्रयोग भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, आप इन टेक्निकल में से किसी भी एक कीटनाशक और फंगिसाइड का प्रयोग करें, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और एक बार स्प्रे करने के तीन दिन बाद आप फिर से प्याज में इन्हीं टेक्निकल का प्रयोग करें, जिससे आपको काफ़ी शानदार रिजल्ट मिलेगा। किसान भाई क्या करते हैं कि एक बार स्प्रे करते हैं, फिर दस दिन तक कोई भी स्प्रे नहीं करते हैं, फिर बोलते हैं हमें रिजल्ट नहीं मिला। अगर रिजल्ट चाहिए आपको तो तीन दिन बाद आपको फिर से स्प्रे करना पड़ेगा। तो किसान भाइयों, आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।